हे एवरीवन, आज हम लोग देखने वाले हैं Mercedes Benz GLS, जो कि इस टाइम इंडिया की सबसे बड़ी सेवन सीटर एसयूवी है। इसके अंदर सबसे पहले स्टार्ट करते हैं इसके बिग Mercedes लोगो से। नीचे कैमरा दिया हुआ है 360 डिग्री असिस्टेंस के लिए। साथ में अगर हम हेडलाइट पर आते हैं तो इसके अंदर आपको मल्टी बीम एलईडी हेडलैम्प्स मिलेंगे, जिसकी रेंज 650 मीटर्स की है। इसके अंदर 84 एलईडीज़ आती हैं, जो कि कॉर्नरिंग के अंदर भी असिस्ट करती हैं। इसके अलावा अगर हम साइड में आते हैं तो आप देख पा रहे हैं 21 इंचज़ के अलॉय व्हील्स इसके अंदर स्टैंडर्ड आते हैं, जो कि इस सेगमेंट में सबसे ज़्यादा है। प्लस इसके अंदर आपको 60 mm की रेस हाइट एडजस्ट करने के लिए एयरमेटिक सस्पेंशन भी स्टैंडर्ड मिलते हैं। साइड में रनिंग बोर्ड जो है ये भी स्टैंडर्ड आएगा और जितना भी क्रोमिंग पैकेज आप देख रहे हैं ये सब स्टैंडर्ड है। गाड़ी की लेंथ पहले से 77 mm बढ़ाई है, व्हील बेस 60 mm बढ़ाया है और विड्थ भी 22 mm बढ़ाई हुई है इस कार के अंदर। ये एक प्रॉपर सेवन सीटर सेवन एडल्ट लोग आराम से बैठ सकते हैं इसके अंदर। प्लस इसके अंदर दो इंजन ऑप्शंस आते हैं, एक पेट्रोल और एक डीजल। के अंदर आपको सारे ही ऑफ रोडिंग और safety से रिलेटेड फीचर स्टैंडर्ड मिलते हैं, जैसे कि 4matic off road ABS, blind spot assist, automatic braking, auto park assist और अडेप्टिव ब्रेक लाइट्स जैसे फंक्शन भी स्टैंडर्ड। इसके अलावा अगर हम इसको पीछे से देखें, इंटीग्रेटेड स्पॉइलर इसके अंदर स्टैंडर्ड आता है, क्रोम पैकेज स्टैंडर्ड आता है, कॉम्बिनेशन है टेल लैम्प्स आते हैं 360 डिग्री कैमरा के साथ, नीचे डुअल एग्जॉस्ट भी स्टैंडर्ड आते हैं। और आपको अगर सामान इसके अंदर रखना है, आप एक बटन से इसकी पीछे की हाइट 50 mm तक अप एंड डाउन भी एडजस्ट कर सकते हैं। कार कनेक्टेड फीचर भी इसके अंदर स्टैंडर्ड आएगा, जिससे कि आप कार को अपने फ़ोन से कनेक्ट कर लोगे, उसकी लोकेशन चेक कर सकते हो, ट्रैक कर सकते हो और काफ़ी controls भी उसके अंदर आप यूज़ कर सकते हो। अब कार को एक बार अनलॉक करके इसके इंटीरियर्स देखते हैं। जैसे ही आप कार का गेट खोलते हो, आप बेज और ब्लैक का कॉम्बिनेशन इसके अंदर आपको मिलता है। प्लस इसका जो वुड है वो ग्लॉसी फिनिश के अंदर दिया हुआ है। फ्रंट में बात करें तो जो सीट सेटिंग है वो थ्री मेमोरी फंक्शन के साथ में है, शॉफर पैकेज है, बोमस म्यूजिक सिस्टम है, थर्टीन स्पीकर्स और फाइव नाइन्टी वॉट्स के साथ में। यहीं पर हम स्टीयरिंग व्हील और अंदर का अगर डिस्प्ले साइज और बेज का फिनिश देखें तो यहाँ आपको ग्रैब हैंडल्स भी सेंटर में स्टैंडर्ड मिलते हैं, स्टीयरिंग व्हील पे टच controls मिलते हैं। 12.3 इंच की दो एच डी स्क्रीन्स मिलती है जिनकी क्लैरिटी बहुत ज़्यादा अमेजिंग है। फ्रंट सीट काइनेटिक्स भी आपको इसके अंदर स्टैंडर्ड मिलते हैं। अब एक बार इसकी रियर सीट का comfort भी चेक कर लेते हैं। तो यहाँ जैसे ही आप गेट खोलते हो तो आप चेक कर सकते हो कि पहले से काफ़ी ज़्यादा इसके अंदर लेग रूम आपको मिलता है। comfort हेडरेस्ट भी स्टैंडर्ड है और इसका जो आर्मरेस्ट है वो पूरा फुल साइज़ में है, जिसके अंदर आपको एक टैब भी साथ में मिलता है, वायरलेस चार्जिंग भी पीछे भी मिल जाती है इसके अंदर और रियर सीट्स भी इसके अंदर काफ़ी स्पेशियस हैं। ऊपर फुल साइज़ पैनोरामिक सनरूफ भी है, कप होल्डर्स भी हैं और सेंटर का जो पूरा फिट एंड फिनिश है वो बहुत ज़्यादा अमेजिंग और लग्जूरियस है इसके अंदर। न्यू GLS के अंदर आप कर्टन्स भी पीछे से ही इलेक्ट्रॉनिकली ऑपरेट कर सकते हो, चाहे वो दोनों साइड के कर्टन्स हो या फिर वो सनरूफ का कर्टन हो। पुरानी GLS के अंदर ये controls नहीं थे। प्लस अब इसके अंदर स्टोरेज के लिए भी काफ़ी ज़्यादा ऑप्शंस दिए हुए हैं, जैसे कि आप कप होल्डर्स देख सकते हो, वायरलेस चार्जिंग, उसके पीछे भी एक बॉक्स दिया हुआ है जहाँ पे आप कुछ सामान रख सकते हो। सीट्स के पीछे भी मैगजीन होल्डर दिए हुए हैं।
और जो ये comfort हेडरेस्ट हैं, आप इसको भी एडजस्ट कर सकते हो अपने अकॉर्डिंगली। इसकी जो कुशनिंग है वो प्रॉपर एस क्लास के जैसी ही दी हुई है। अगर हम सीट की सेटिंग की बात करें तो रियर सीट के अंदर आप इलेक्ट्रॉनिकली इसको रिक्लाइन और स्लाइड भी कर सकते हो। जैसे कि अगर आपको आगे पीछे करनी है, पीछे थर्ड रो के अंदर ज़्यादा लेग रूम चाहिए तो आप इसको थोड़ा आगे कर सकते हो, या फिर अगर आपको सेकंड रो में ज़्यादा लेग रूम चाहिए तो आप इसको पीछे कर सकते हो। सीट की रिक्लाइनिंग फंक्शन भी स्टैंडर्ड है और ये बटन दिया हुआ है ईजी एंट्री और एग्जिट के लिए फॉर थर्ड रो। इस एक बटन के थ्रू ही आप सेंटर वाली सीट को आगे उठा लेंगे और ये फ्रंट वाली सीट को भी थोड़ा आगे एडजस्ट कर लेती है, जिससे कि आप आराम से पीछे एंटर कर सकते हो। तो ऑलमोस्ट सारी ही सीट्स के कंट्रोल इसके अंदर इलेक्ट्रिक दिए हुए हैं, चाहे वो फ्रंट की सीट्स हों, सेंटर की सीट्स हों या रियर सीट्स हों। रियर सीट्स को भी हम एक ही बटन के थ्रू फोल्ड एंड ओपन कर सकते हैं और ये जो सेंटर की सीट्स हैं इसको हम इस एक बटन के थ्रू ही फोर एंड आफ्ट कर सकते हैं। मीन्स हम इसको आगे उठा सकते हैं या फिर हम इसको पीछे वापस इसकी पोजीशन पे ला सकते हैं। जब ये इस पोजीशन पे आ जाती है तो हमें वापस साइड से ही इसको स्लाइड और रिक्लाइन करना होता है, जिससे कि सेकंड सीट की comfort आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकें। तो अभी हम कार के अंदर बैठ के सारे ही कंट्रोल और comfort वाले जो फंक्शंस हैं एक बारी बैठ के चेक करते हैं। सबसे पहले चलते हैं ड्राइवर सीट की तरफ। safety वाइज वैसे इस कार के अंदर नाइन एयर बैग्स भी स्टैंडर्ड आते हैं, जो कि इस सेगमेंट में शायद किसी और कार में नहीं होंगे, क्योंकि ड्राइवर के लिए नी एयर बैग भी दिया हुआ है। जी एल एस के अंदर इंटीरियर ऑप्शन के अंदर भी वैसे तीन इंटीरियर ऑप्शन आते हैं। अभी हम देख रहे हैं माकियातो बेज, इसके अलावा एक एस्प्रेसो ब्राउन और ब्लैक इंटीरियर ऑप्शन भी अवेलेबल है, जो कि अलग अलग एक्सटीरियर कलर्स के साथ आता है। टोटल इस cars के अंदर वैसे सिक्स कलर्स हैं, white, black, silver, blue, grey और रेड, जिसमें से हम ऑप्ट कर सकते हैं। वुडन ट्रिम ये सेम ही आती है जो ब्राउन ग्लॉसी फिनिश के अंदर आती है। High gloss anthracite lime wood trim बोला जाता है इसको। इंजन चाहे आप पेट्रोल लो या डीजल लो, दोनों के अंदर ही आपको सिक्स सिलेंडर इनलाइन लेआउट के साथ मिलता है। डीजल वाला ऑलमोस्ट 330 हॉर्स पावर है और पेट्रोल वाला 367 हॉर्स पावर है। नाइन स्पीड गियरबॉक्स इसके अंदर स्टैंडर्ड आता है। पैडल शिफ्टर्स भी स्टैंडर्ड मिलते हैं और स्टीयरिंग के ऊपर आप ये टच कंट्रोल देख रहे हो, ये भी स्टैंडर्ड होंगे। राइट हैंड साइड में यहाँ लाइट के ऑप्शन दिया हुआ है और हैंड ब्रेक इलेक्ट्रॉनिक आता है इसमें, parking brake, headlamps control, fog lamp control और इल्यूमिनेशन की ब्राइटनेस भी आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। जब हम आते हैं इसके इंफोटेनमेंट में तो यहाँ आपको एक टच पैड मिलता है जिससे कि आप पूरा इंफोटेनमेंट यूज़ कर सकते हो और जो राइट साइड वाले controls हैं ये आपकी ड्राइवर इंफॉर्मेशन डिस्प्ले के लिए है। इसके बाद चलते हैं इसके एसी कंट्रोल के ऊपर। यहाँ मेन्यू बटन दिया हुआ है, जैसे ही आप इसको प्रेस करते हो तो एसी का मेन्यू खुल जाता है। इस कार के अंदर फाइव जोन एसी है। फाइव जोन कैसे हुआ? फर्स्ट रो के अंदर लेफ्ट और राइट का अलग, सेकंड रो के अंदर लेफ्ट और राइट जोन अलग और थर्ड रो का एक एसी कंपार्टमेंट अलग दिया हुआ है। तो यहाँ से आप ऑल फाइव जोन्स एडजस्ट कर सकते हैं। प्लस जो ये एसी वेंट्स सेंटर में दिए हुए हैं ये फोर हैं और साइड में दो और दिए हुए हैं। हम नीचे पैनल खोलेंगे तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा वायरलेस चार्जर और कप होल्डर्स, लाइटर और दो यूएसबी स्लॉट्स भी। यहाँ पे आप अपने फ़ोन को केबल के थ्रू कनेक्ट करके एप्पल कारप्ले और एंड्रॉयड ऑटो भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ वॉल्यूम बटन दिया हुआ है, शॉर्टकट कीज़ दी हुई है, बीच में टच पैड है और इधर डायनामिक सेलेक्ट है। डायनामिक सेलेक्ट से आप कार को अलग अलग मोड्स में चला सकते हो, comfort मोड, इको मोड और ऑफ रोड मोड। ये तीन मोड्स इस कार के अंदर आते हैं जो कि इसके स्टीयरिंग को, इंजन रिस्पॉन्स को, सस्पेंशन को उस अकॉर्डिंगली चलाते हैं।
इसके अंदर ऑटोमेटिक पार्किंग भी आती है और ये सबसे लास्ट वाला जो बटन दिया हुआ है ये एयरमेटिक का दिया हुआ है। जब आप कार को ऑन करते हो तो आप यहाँ से कार को लोअर और रेज कर सकते हो। अगर आपको कभी हाइट ज़्यादा चाहिए, ग्राउंड क्लियरेंस ज़्यादा चाहिए तो आप कार को यहाँ से 60 एम एम रेज कर सकते हो इसी बटन से। तो जब ये लाइट ब्लिंक हो रही है इसका मतलब ये इन प्रोसेस है और जब लाइट रुक जाएगी इसका मतलब ये कंप्लीट हो चुका होगा। अब आता है इसके इंफोटेनमेंट में, तो इसके अंदर आपको हे Mercedes M B X software मिलता है जिसके अंदर डिस्प्ले डिज़ाइंस होते हैं, इंटीरियर असिस्टेंट है, नेचुरल वॉइस कमांड है और टच कंट्रोल कॉन्सेप्ट भी है कि टच स्क्रीन भी आएगी इसके अंदर, नीचे टच पैड भी आएगा और स्टीयरिंग पे भी टच पैड आएगा। इसके अंदर आप काफ़ी सारी चीज़ देख सकते हो, जैसे अगर आप व्हीकल सेटिंग्स में जा सकते हो तो इसके अंदर आपको व्हीकल, इंजन, कंजम्पशन, मैनुअल, ये सारी चीज़ें आप यहीं से देख सकते हो। अभी कार की हाइट रेज्ड है तो यहाँ पे आपको लेफ्ट साइड के अंदर प्लस वन दिखा रहा है। अगर ये नॉर्मल हाइट पे होती तो ये जीरो दिखाता। एट्टी की स्पीड से ऊपर ये माइनस वन में जाती है और वन ट्वेंटी की स्पीड से ऊपर ये माइनस टू में जाती है। ये माइनस वन और माइनस टू आप अपने हिसाब से एडजस्ट नहीं कर सकते, आप सिर्फ जीरो और वन को ही एडजस्ट कर सकते हो। आते हैं इसके ओवरहेड कंसोल के ऊपर कि हमें ऊपर क्या क्या controls और क्या क्या features मिलते हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे पूरा एलईडी कंट्रोल पैनल है यहाँ पे और काफ़ी लाइट्स के फंक्शन दिए हुए हैं कि फ्रंट में आपको लाइट्स ऑन करनी है, साइड्स में करनी है। एक इमरजेंसी कॉलिंग फंक्शन भी यहीं पर ही आता है जिससे कि अगर आप कहीं स्टक हो जाओ तो आप उस बटन के थ्रू Mercedes के कॉल सेंटर में कॉल कर सकते हो। ऊपर का अपना जो रोलर ब्लाइंड है वो इलेक्ट्रिक है और वो वन टच कंट्रोल के साथ में है। आप एक सिंगल टच से ही पूरा रोलर ब्लाइंड ओपन कर लेते हो। इसके अंदर जो सनरूफ आती है वो फुल पैनोरामिक सनरूफ है जिसके अंदर हमें लार्ज ग्लास मॉड्यूल मिलता है, टिंटेड ग्लास होता है, पूरा ब्लैक कलर का आता है ये। सनरूफ के अंदर भी तीन safety के फंक्शंस हैं, जैसे अगर कोई ऑब्स्ट्रक्शन आए बीच में तो ये वापस ऑटोमेटिकली पीछे चली जाती है। इसके अंदर ऑटोमेटिक रेन क्लोजिंग फंक्शन आता है, जैसे अगर बारिश आ जाए तो सनरूफ ऑटोमेटिक बंद हो जाएगी। और इसके अंदर एक प्री सेफ फंक्शन भी आता है कि जब आपने कभी इमरजेंसी ब्रेक्स लगाए हैं तो उस टाइम पे भी सनरूफ ऑटोमेटिकली बंद हो जाती है। तो ये तीनों ही safety फंक्शन इस सनरूफ के अंदर स्टैंडर्ड आते हैं। स्टोरेज स्पेसेस की बात करें तो सेंटर आर्मरेस्ट में भी हमें काफ़ी अच्छा स्पेस मिल जाता है और इसके अंदर एक टाइप सी पोर्ट भी मिल जाता है हमें, जिससे कि हम फ़ोन वगैरह चार्ज कर सकते हैं अपना। इसके बाद चलते हैं ग्लोव बॉक्स की तरफ। तो यहाँ हमें एक एसी वेंट मिल जाता है जिससे कि हम कूल्ड ग्लोव बॉक्स वाला फंक्शन भी ऑपरेट कर सकते हैं और ये ग्लोव बॉक्स को हम मैनुअली लॉक भी कर सकते हैं। ये मैनुअल की के थ्रू भी लॉक हो जाता है फॉर वैले पर्पज़। अब आते हैं रियर सीट में। दोनों ही डोर्स के अंदर हमें तीन बटन मिलते हैं जिससे कि हम कर्टेन्स भी, ग्लासेस भी और ऊपर सनरूफ वाला कर्टेन ओनली एडजस्ट कर सकते हैं। दोनों में से हम किसी भी साइड पर बैठे हों तो। यहाँ पे डोर हैंडल के ऊपर हमें सीट सेटिंग का एडजस्टमेंट मिलता है, एक स्पीकर मिलता है और साइड में बॉटल रखने के लिए जगह भी मिलती है। अब कार के अंदर चल के एक बार देखते हैं कि यहाँ हमें कितना स्पेस और कितना comfort मिलता है। जैसे ही हम कार के अंदर चलते हैं तो आप देख सकते हो यहाँ पे आपको लेग रूम इनफ मिल जाता है क्योंकि इसका लेंथ गाड़ी का और व्हील बेस दोनों बढ़ाया गया है। और जो साइड में ऊपर ये ग्रैब हैंडल्स दिए हुए हैं इसके अंदर आपको एलईडी लाइट फंक्शन मिलता है, हुक मिलता है और ऊपर भी एसी वेंट्स दिए हुए हैं। comfort हेडरेस्ट एडजस्टेबल है और पीछे एसी वेंट भी दिया हुआ है और पीछे का फोल्डर भी दिया हुआ है और टाइप सी वाले स्लॉट भी पीछे दिए हुए हैं। अब यहाँ एसी वेंट में आते हैं तो पीछे से भी आप बोथ जोन एसी एडजस्ट कर सकते हो, टाइप सी पोर्ट यूज़ कर सकते हो और एक पॉकेट भी दी हुई है जिसमें अगर आप कुछ सामान रखना चाहो तो आप वो भी रख सकते हो।
यूजेबल स्पेस काफ़ी ज़्यादा है रियर सीट के अंदर भी, चाहे स्टोरेज का सामान मतलब कुछ रखना हो, ऊपर कप होल्डर्स हो, एसी वेंट्स हो, मैगजीन होल्डर हो। और ये हम आर्मरेस्ट सबको ओपन करके देखते हैं तो यहाँ पे आपका एक सैमसंग का टैबलेट आ जाएगा जिसके थ्रू आप सारा music system, ambient lighting, curtains वगैरह ऑपरेट कर सकते हो। वायरलेस चार्जर के पीछे ये एक स्टोरेज बॉक्स दिया हुआ है जिसके अंदर दो टाइप सी पोर्ट्स और दिए हुए हैं, तो यहाँ पे आप सामान भी रख सकते हो और कुछ फ़ोन चार्ज करना है वो भी कर सकते हो। साइड पिलर्स के अंदर भी हमें एसी वेंट्स दिए हुए हैं और इसके ऊपर हमें एक कोट हैंगर भी दिया हुआ है कि अगर आपको कोट वगैरह कुछ लटकाना है वो भी कर सकते हैं। और ऊपर एसी वेंट्स के साथ में लाइट और कोट हुक भी दिया हुआ है। एक बार इसका शॉफर पैकेज भी देख लेते हैं। तो ये जो मास्टर सीट होती है ड्राइवर के ऑपोजिट वाली साइड पे, आप यहाँ बैठ के फ्रंट की सीट को आगे पीछे भी ऑपरेट कर सकते हो वो बटन प्रेस करके। 64 कलर एम्बिएंट लाइटिंग जो है इसके अंदर स्टैंडर्ड, जैसे कि मैंने आपको बताया था, तो आप उसके अंदर भी लाइटिंग कलर वगैरह सब चेंज कर लेते हो, जो कि रात के टाइम पे बहुत अमेजिंग लुक देता है। अब एक बारी बात करते हैं इंजन के बारे में। तो जो डीजल इंजन है तीन हज़ार सी सी छः सिलेंडर, तीन सौ तीस हॉर्स पावर, सात सौ N M torque, nine G automatic gear box के साथ six point three second zero two hundred और top speed two thirty eight kilometres per hour की आती है। जो पेट्रोल इंजन है वो थ्री थाउजेंड सी सी छः cylinder, three sixty seven horse power, five hundred N M torque, six point two second zero two hundred और top speed two forty six kilometres per hour की आती है। ये दोनों ही इंजन लेटेस्ट हैं बी एस सिक्स Mercedes की साइड से, क्योंकि पहले इनलाइन सिक्स सिलेंडर नहीं आते थे, पहले वी सिक्स आते थे, अब बी एस सिक्स के अंदर दोनों इनलाइन आने लगे हैं। वॉशर, बैटरी कंपोनेंट ये सब यहाँ साइड में दिया हुआ है और जो एयर इनटेक है वो भी बहुत ऊपर दिया हुआ है ताकि इसका वाटर वेडिंग वेप्थ भी बहुत ज़्यादा हो। गाड़ी तीन साल अनलिमिटेड किलोमीटर्स की वारंटी के साथ आती है और एक करोड़ आठ लाख नब्बे हज़ार एक्स शोरूम है दोनों ही मॉडल्स का। बाकी फाइनेंस और अवेलेबिलिटी से रिलेटेड आप शोरूम पे फ़ोन कर सकते हैं, डिटेल्स डिस्क्रिप्शन में मेंशनड है। And thank you for watching.